नमस्कार, आपने सुनना शुरू किया है अभी अभी sahitya tak और मैं हूं SarikaPankaj. आज शनिवार है, जी हाँ, तो दिन है panchatantra की कहानी का, घर का भेद। एक नगर में देवशक्ति नाम का एक राजा रहता था। उसके पुत्र के पेट में एक सांप चला गया था। उस सांप ने वहीं अपना बिल भी बना लिया। पेट में बैठे सांप के कारण उसका शरीर जो था वो दिन प्रतिदिन नाश होता जा रहा था। बहुत उपचार करने के बाद भी जब स्वास्थ्य में कोई सुधार न हुआ तो अत्यंत निराश होकर राजा का बेटा अपने राज्य से बहुत दूर दूसरे प्रदेश में चला गया और वहां सामान्य भिखारी की तरह मंदिर में रहने लगा। जिस प्रदेश में वो गया वहां राजा बलि रहते थे। राजा बलि की दो नौजवान बेटियां थीं। वो दोनों प्रतिदिन सुबह अपने पिता को प्रणाम करने आती थीं। उनमें से एक बेटी राजा को नमस्कार करती हुई कहती, महाराज की जय हो, आपकी कृपा से ही संसार के सब सुख हैं। वहीं दूसरी कहती, महाराज ईश्वर आपके कर्मों का फल दे। दूसरी के वचन को सुनकर महाराज क्रोधित हो जाते। एक दिन इसी क्रोध वेश में राजा ने मंत्री को बुलाया और उसे आज्ञा दे दी, मंत्री, इस कटु बोलने वाली लड़की को किसी गरीब परदेसी के हाथों में दे दो, जिससे ये अपने कर्मों का फल स्वयं चखे। मंत्री ने राजा की आज्ञा का पालन किया और राजा की दूसरी बेटी का विवाह मंदिर में एक भिखारी के साथ ठहरे परदेसी के साथ कर दिया गया। राजकुमारी ने उस भिखारी को अपना पति मानकर उसकी सेवा करने में लग गई। दोनों ने राजा के राज्य को छोड़ने का फैसला भी कर लिया और वहां से निकल पड़े। थोड़ी दूर जाने पर वो एक तालाब के किनारे ठहरे। वहां भिखारी, जो असल में राजा का बेटा था, उसे छोड़कर उसकी पत्नी पास के गांव से खाने का सामान लेने चली गई। सामान लेकर जब वो वापस आ रही थी तब उसने देखा कि उसका पति तालाब से कुछ दूरी पर एक सांप के बिल के पास सो रहा है। उसके मुख से एक फनियल सांप बाहर निकालकर हवा खा रहा है। एक दूसरा सांप भी अपने बिल से निकलकर फन फैलाए वहीं बैठा था। दोनों में बातचीत भी हो रही थी। बिल वाला सांप पेट वाले सांप से कह रहा था, दुष्ट, तो इतने सर्वांग सुंदर राजकुमार का जीवन क्यों नष्ट कर रहा है? पेट वाला सांप बोला, तू भी तो इस बिल में पड़े स्वर्ण कलश को दूषित कर रहा है। बिल वाला सांप बोला, तो क्या तू समझता है कि तुझे पेट से निकालने की दवा किसी को भी मालूम नहीं? कोई भी व्यक्ति राजकुमार को उकाली हुई कांजी की राई पिलाकर तुझे मार सकता है। पेट वाला सांप बोला, तुझे भी तो गर्म तेल डाल के कोई भी मार सकता है। इस तरह दोनों सांप ने एक दूसरे का भेद खोल दिया। राजकुमारी ने दोनों सांपों की बात सुन ली थी। उसने उनकी बताई विधियों से ही दोनों का नाश कर दिया और उन्हें मौत के घाट उतार दिया और अपने पति को सांप के काल से बचा लिया। इस तरह उसका पति रोग मुक्त हो गया और और तो और बिल में से स्वर्ण कलश पाकर दोनों की गरीबी भी दूर हो गई। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ईश्वर हमें अपने कर्मों का फल जरूर देता है, यानी कि आप अच्छे कर्म करेंगे तो उसका फल अच्छा होगा ही होगा। थोड़ा इंतजार करिए। जी हाँ, अगले शनिवार तक का। अगले शनिवार को फिर एक बार हाजिर होंगी panchatantra की कहानी लेकर। तब तक दीजिए अनुमति। नमस्कार।